बसकार दोस्तों आपका स्वागत है आपके अपने ही चैनल स्की टीच में दोस्तों निवन्द आप किस प्रकार से लिख सकते हैं इस वीडियो में बताएंगे तो आपको कुछ इस्टेफ फॉलो करना होगा से इसाफ से आप निवन्द लिख सकते हैं तो क्लाश 10 और 12 के इसमें आपको कोई भी वर्ड डवल डवल वार यूज नहीं करना एक वर्ड को आपको एक वार ही लिखना आए तो किसी भी आप जब भी आप कोई सा भी निवन्द लिखते हैं तो सबसे पहला आपका पॉइंट होता है प्रस्तावना तो प्रस्तावना चलिए भी देखते हैं इसकेल से अंडरलाइन कर सकते हैं चली मैं अभी ऐसा ही कर देता हूं अच्छी तरीके से इसकेल से अंडरलाइन आपको करना आए इसके बाद आपको इसके अंदर लिखना है चली मैं अंदर लिख लेता हूं इस प्रकार से आप अच्छी राइटिंग छोटे चोटे वर्ड और एकदम अच्छी राइटिंग में आपको लिखना है तो आप यहाँ पर देख सकते हैं मैं लिख रहा हूं उसी तरह से आपको यहाँ पर लिखना है मानव जीवन तथा संसार नियमों से आवद है तो इस प्रकार से आपको यह निवन्द कोई सा भी आपके पास निवन्द आ जाए उसी प्रकार से आपको यह निवन्द लिखना है आप अच्छे अक्षर बनाएंगे और छोटे छोटे लिखें जादा वड़े अक्षर ना बनाएं तो आपको अच्छे मार्क्स नमबर मिलेंगे तो दोस्तो आप इस परकार से लिख सकते हैं जैसे मैं लिख रहा हूँ आप उस प्रकार से लिखें एक वर्ड को आप दूसरी बार यूज ना करें निवन लिखने का यही विश्ट तरीका है सबसे यह नियम विभिन्न प्रकार के होते हैं तो आप देख सकते हैं यह नियम विभिन्न प्रकार के होते हैं जैसे कि यहाँ पर आप यहाँ पर देख सकते हैं प्राक्तिक, समाजिक, आर्थिक, धार्मिक और राजनेतिक तो जो प्रस्तावना है उसमें आप अच्छी तरीके से सबसे पहला पॉइंट आपको अच्छी तरीके से लिखना है आर्थिक, धार्मिक और राजनेतिक धार्मिक और राजनेतिक तो इस परकार से आप लेख सकते हैं इसके बाद आपका दूसरा पॉइंट आता है अनुसासन की आवज सकता तो इसे आप किस परकार से लिखेंगे चलिए मैं बता देता हूँ आपको अनुसासन की आवज सकता तो यहाँ पर आप हैडिंग डालेंगे इस परकार से एडिंग थोड़ा बड़ा लेके हैं उसके अंदर ने उससे थोड़े छोटे एक्षर आप लिख सकते हैं और आपकी राइटिंग भी अच्छी होनी चाहिए आपके नम्मर बिल्कुल भी नहीं कटेंगे तो अनुशासन की आवश्चक ता इस प्रकार से आप लिख सकते हैं इसके वाद आप इसे अंडरलाइन कर सकते हैं चली मैं अंडरलाइन कर दीता हूं और आपको एक्जाम में जेल पैन का उप्योग नहीं करना है मैं आपको और जे मैं इस कलर के उप्योग कर रहा हूं आपको इस कलर का भी उप्योग वहाँ पर नहीं करना है आपको ब्लैक और नेली पैनकाई उपयोग करना है चलिए जो अनुसासन की आवस्ता देखते हैं सामाजिक और राजनेतिक नियमों के पालन से ही इसके अंदर आपको लिखना है सामाजिक और राजनेतिक नियमों के पालन नियमों के पालन से ही देश और समाज का कल्यान संभव है तो इस प्रकार से आपको अच्छी राइटिंग में लिखना है आपके नमबर नहीं कराटेगा एक जामना आज समाज में बरश्टाशार का बोल वाला और अनेक्तिक्ता की ब्रद्धी का कारण नियमों में सम्यक रीती से पालन ना करना ही है चलिए इसे भी लिख लेते हैं आज समाज में बरश्टाचार रिष्टाचार का बोल वाला और अनेक्तिक्ता की ब्रद्धी का कारण ब्रद्धी का कारण नियमों का सम्यक रीती से पालन ना करना ही है ब्रद्धी का का ब ankता हासे जब लेते हैं तो इस पिरकार से आप किसी भी निवंध को लिख सकते हैं आपका जो हेडिंग है वो थोड़ा आपको को आपको अच्छी तरीके से लिखना है और यह से करा अपको यह जैज करने को इसकाशिक सकने मुग से अगर उजय करना लिख सकते हैं और इस चैनल सस्क्राइ抑ं नहीं किया है तो चैनल ससक्राइ抑ं कर सकते हैं मिलते हैं अगली वेडियो में धन्यवाद